Hello friend, welcome to the Noble Profession. Good evening to all of you. स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे डिस्कस करने वाली हूँ। जो टॉपिक है वो है UPNHM जो 2445 पोस्ट के लिए एग्ज़ाम हुआ है आज की तारीख में, 11 तारीख में, और ऑलरेडी 3 शिफ्ट में एग्ज़ाम हो चुके हैं 4 दिसंबर को। और आज morning shift का जो पेपर था उसका लेवल कैसा था, पेपर में किस टाइप के क्वेश्चन आए थे, इसी टॉपिक में मैं डिस्कस करने वाली हूँ। तो जिन लोगों ने भी morning shift का exam दिया तो वो लोग इस वीडियो को ज़रूर देखें और वो भी देखें कि कैसा पेपर का लेवल था और किस टाइप के क्वेश्चन आए थे। अगर आपको भी बहुत सारे क्वेश्चन याद हैं तो प्लीज़ मेरे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और कुछ मैं MAMORY BASED QUESTIONS आपसे शेयर करना चाहती हूँ। और सबसे पहले मैं बता दूँ कि जो morning shift का पेपर था उसका लेवल बहुत ही इजी था और उसके जो क्वेश्चन थे एक लेवल तक थे कंपेयरिंग टू द 4 तारीख को जो एग्ज़ाम हुआ था उससे ये वाला पेपर बहुत ही इजी था। और इसमें किस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए थे आप इसमें देख सकते हो। अगर आपने भी पेपर दिया तो आप इस क्वेश्चन को मिला सकते हो कि इसमें किस तरह के क्वेश्चन आए थे। अगर आपको भी MAMORY BASED QUESTIONS कुछ भी याद है तो आप मेरे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। तो सबसे पहले मैं इस पेपर का लेवल बताती हूँ कि पेपर का लेवल बहुत अच्छा था और इसमें किस टाइप के क्वेश्चन देखे गए थे, इस बात पे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आगे वीडियो में बने रहें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। सबसे पहले पूछा गया था कि जो प्लाज्मा वॉल्यूम होता है, ठीक है, तो प्लाज्मा वॉल्यूम का पूछा था कि कितना होता है परसेंटेज। तो ये जो 30% ऑप्शन था वो सही था इसके लिए। फिर पूछा था कि NaCl जो होता है, नॉर्मल सलाइन जो होता है, उसका कंपोजिशन पूछा था कि कितने परसेंट होता है। तो 0.9% जो होता है इसका कंपोजिशन होता है, ये ऑप्शन सही था। फिर पूछा था अगर किसी पेशेंट को स्नेक बाइट हो गया है, अगर किसी ने सांप काट लिया तो उसमें क्या प्रायोरिटी आप दोगे। तो प्रायोरिटी वाले ऑप्शन में ये ऑप्शन सही था कि कॉल फॉर इमरजेंसी, तो आपको इमरजेंसी के लिए कॉल करना था, ये ऑप्शन इसमें सही था। नेक्स्ट देखिए, एक पूछा था कि पोस्ट नेटल पीरियड में आप कौन सा, अ, सिम्टम देखोगे पेशेंट में, जिस आपके लैंग्वेज चेंज हो सकते हैं लेकिन अगर आपने क्वेश्चन पढ़ा हुआ है तो आपको याद आ जाएंगे कि क्वेश्चन में क्या पूछा था। पोस्ट नेटल में एक मदर है तो उसमें क्या सिम्टम आप देखोगे कि उसको ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रायोरिटी दोगे। तो इसमें जो ऑप्शन था कि यूट्रस राइट साइड में अगर, अ, फंडस जो होगा वो राइट साइड में बढ़ा हुआ होगा तो उस पर हमें ज़्यादा कंसर्न करना, क्योंकि ये एक एबनॉर्मल कंडीशन हो सकती है। तो ये क्वेश्चन था। फिर पूछा था कि अगर किसी पेशेंट को मैनिटॉल दिया जा रहा है, ठीक है, इंट्राऑकुलर प्रेशर उनका बढ़ा हुआ है, तो अगर हमें मैनिटॉल किसी पेशेंट को दिया जा रहा है तो आप क्या प्रायोरिटी दोगे, पेशेंट में क्या चीज़ को ध्यान रखोगे। तो जो यूरिन आउटपुट का ऑप्शन था वो ऑप्शन सही था इसमें।
नेक्स्ट क्वेश्चन था कि अगर किसी छोटे बच्चे में हार्ट फेलियर हुआ है तो इसका क्या मोस्ट कॉमन रीज़न हो सकता है छोटे बच्चों में, तो ये क्वेश्चन था, मुझे ऑप्शन नहीं याद है, अगर आपको याद है तो प्लीज़ कमेंट करें। और रीजनिंग से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा था जिसमें 78 था, फिर 56 दिया हुआ था, साथ में 94 दिया था और एक क्वेश्चन मार्क दिया हुआ था। तो पूछा गया था कि नेक्स्ट वाला आ, कौन सा नंबर आएगा, तो इसमें आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। ऑप्शन थे इसके 69, 30 और 40 और फिफ्टी सिक्स ऑप्शन थे। तो इसमें थर्टी सिक्स था, इसमें बताना था कि कौन सा ऑप्शन इसमें फिट बैठेगा। तो अगर आपने इस क्वेश्चन को किया तो आप प्लीज़ मेरे कमेंट सेक्शन में बताएं कि कौन सा ऑप्शन इसमें सही होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो था वो था कि मिरर से रिलेटेड था, एक फिगर बनाया गया था जिसमें एक मिरर बीच में रखा गया था और मिरर के बाद कौन सा वो फिगर बन रहा है ये बताना था। तो आई थिंक इस क्वेश्चन को सभी लोगों ने सही किया होगा क्योंकि इसमें ऑप्शन क्लियरली पता चल रहा था। और एक स्कोर बनाया गया था, पांच स्टूडेंट का एक मार्कशीट बनाया गया था जिसमें छः सब्जेक्ट के पूरे उसमें मार्क्स दिए गए थे और पूछा था कि सी वाले का टोटल स्कोर कितना है, टोटल मार्क्स कितना है। तो पूरा काउंट करने के बाद थ्री फोर्टी सिक्स आ रहा था, लेकिन ऑप्शन में थ्री फोर्टी सिक्स का कहीं ऑप्शन नहीं था, थ्री एटी सिक्स का ऑप्शन था। तो आपने कौन से ऑप्शन पे क्लिक किया आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो था कि अगर कोई ग्लूकोमा का पेशेंट है तो आप उसको कौन सा हेल्थ एजुकेशन दोगी, तो ग्लूकोमा से रिलेटेड क्वेश्चन था। तो हेल्थ एजुकेशन से रिलेटेड इसमें था कि पेशेंट लाइफ लॉन्ग मेडिकेशन उसको देना पड़ेगा आई का, तो ये ऑप्शन सही था कि लाइफ लॉन्ग मेडिकेशन ग्लूकोमा के पेशेंट को लेना पड़ेगा, तो यही आप हेल्थ एजुकेशन पेशेंट को दोगे। इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन था। नेक्स्ट पूछा गया था कि सी पी आर में कितना कंप्रेशन होता है, चेस्ट कंप्रेशन रेशियो कितना होता है, तो thirty is to two adult में पूछा था, तो ये ऑप्शन सही था। फिर पूछा था कि अगर सुपरफिशियल किसी पेशेंट को बर्न हो गया है, सुपरफिशियल बर्न है, तो उस कंडीशन में आप क्या प्रायोरिटी दोगे, तो इसमें फ्लूइड इम्बैलेंस मतलब फ्लूइड बैलेंस पे ज़्यादा आप ध्यान दोगे बर्न के कंडीशन में, बॉडी का फ्लूइड मेंटेन करना था, ये ऑप्शन उसका सही था। फिर पूछा गया था कि अगर किसी पेशेंट को नी इंजरी हो गई है और ब्लीडिंग हो रही है तो आप उसमें क्या केयर दोगे पेशेंट का कि ब्लीडिंग ना हो, तो हमें नी को क्या करना था, फुल्ली एक्सटेंड करना था, पूरी तरीके से फुली एक्सटेंड करना था ताकि जो ब्लीडिंग हो वो ना हो। फिर एक ऑप्शन पूछा था कि अगर किसी पेशेंट का एब्डोमिनल सर्जरी हुआ है तो पेशेंट को हम कौन सा पोजीशन दे सकते हैं एब्डोमिनल सर्जरी के बाद, तो इसमें फाउलर पोजीशन जो था वो ऑप्शन सही था।
नेक्स्ट था कि अगर हम सर्वाइकल जेली का यूज़ करते हैं पेशेंट में लेबर के पहले तो उसका क्या फ़ायदा होता है सर्वाइकल जेली यूज़ करने का? तो इसका ऑप्शन सही था सॉफ्टनिंग ऑफ सर्विक्स, सर्विक्स को सॉफ्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है, ये ऑप्शन सही था। नेक्स्ट पूछा गया था कि इंडिया में नर्सिंग के लिए जो सिलेबस वगैरह प्रोवाइड किया जाता है तो वो किसके अंडर में आता है? तो आईएनसी का जो ऑप्शन था वो सही था, Indian nursing council. Next question था कि अगर कोई पेशेंट है तो उसको वॉमिटिंग नाउजिया हो रहा है, सर्जरी का पेशेंट है, वॉमिटिंग नाउजिया हो रहा है, तो आप कौन सा डाइट दोगे? तो इसमें ऑप्शन जो थे बहुत सारे थे, जैसे कि फाइबर रिच डाइट था, लेकिन इसमें एक ऑप्शन सही था कौन सा कि आप स्मॉल फ्रीक्वेंट डाइट दोगे पेशेंट को, तो ये ऑप्शन इसमें सही था। आपने कौन सा ऑप्शन लगाया है ये ज़रूर बताएँ। पूछा गया था कि जो हायर एजुकेशन है वो किसके द्वारा मैनेज किया जाता है, उच्च शिक्षा से रिलेटेड एक क्वेश्चन था, हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट, तो इसमें जो यूजीसी वाला ऑप्शन था वो करेक्ट था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया था वो पूछा गया था कि अगर कोई चिल्ड्रन है उसमें चोकिंग की कंडीशन हो गई है, पेशेंट के गले में कुछ अटक गया, तो आप क्या करोगे उस टाइम में? तो उसमें हमें चेस्ट थ्रस्ट करना था, जैसे हम हिलमिच मैनूवर में एब्डोमिनल थ्रस्ट करते हैं, इसमें चेस्ट थ्रस्ट करना था और बैक बो दे, बैक ब्लो देना था, ये ऑप्शन इसमें सही था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि अगर कोई आ, मतलब पेशेंट है, अगर कोई नर्स है वो पेशेंट का टोटल केयर करती है, मतलब सारे पेशेंट का टोटल केयर करती है, तो उसको क्या बोलते हैं? तो इसका जो ऑप्शन सही था वो टोटल पेशेंट केयर था। उसमें बहुत सारे केयर दिए हुए थे, जैसे फंक्शनल नर्सिंग दिया हुआ था, तो इसमें टोटल पेशेंट केयर जो था वो ऑप्शन सही था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि ब्लड का कंपोजिशन पूछा गया था कि ब्लड में कौन सा कंपोजिशन होता है, तो इसमें हीमोग्लोबिन से रिलेटेड एक क्वेश्चन था, वो सही था कि ब्लड में हीमोग्लोबिन पाया जाता है। और एक यूरिन से रिलेटेड क्वेश्चन था कि अगर यूरिन में ब्लड आ रहा है तो उसको क्या बोलते हैं। ऐसे क्वेश्चन उल्टे हो सकते हैं, लेकिन यूरिन में ब्लीडिंग से रिलेटेड एक क्वेश्चन था, तो हीमेट यूरिया करके एक ऑप्शन था, उससे रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछा गया था। फिर पूछा गया था कि बीसीजी का साइट कौन सा होता है देने का, तो ये था डेल्टॉइड पे हम क्या करते हैं, बीसीजी को देते हैं। फिर एक था प्रिंसिपल ऑफ नर्सिंग से रिलेटेड था, प्रिंसिपल था, तो उसमें पूछा गया था कि अगर एक पेशेंट है वो खुद ही डिसाइड करता है कि उसको ट्रीटमेंट लेना है कि नहीं लेना है, उसको राइट था, पेशेंट को राइट होता है कि वो ट्रीटमेंट लेना चाहता है कि नहीं, तो इसमें जो प्रिंसिपल फॉलो होगा वो होगा ऑटोनॉमी वाला प्रिंसिपल, मतलब खुद की जिम्मेदारी पेशेंट की होती है खुद की ट्रीटमेंट के लिए, तो इसमें ऑटोनॉमी का प्रिंसिपल था, ये क्वेश्चन सही था।
एक और, एक क्वेश्चन और पूछा गया था जिसमें नॉर्मल बीएमआई पूछा गया था। क्वेश्चन में बड़े बड़े लैंग्वेज में लिखे गए थे, लेकिन नॉर्मल बीएमआई से क्वेश्चन पूछा गया था कि अगर इससे नीचे बीएमआई होता है तो उसको अंडर वेट काउंट किया जाएगा। तो इसमें लेस देन 18.5 से अगर नीचे पेशेंट का होता है वेट तो ये अंडर वेट होगा। तो इसीलिए 18 लेस देन 18.5 जो था वो ऑप्शन सही था। पीपीएच से रिलेटेड भी एक क्वेश्चन आया हुआ था, तो मुझे क्वेश्चन याद नहीं, पर पीपीएच से रिलेटेड भी एक क्वेश्चन आए हुए थे। तो ये सारे क्वेश्चन थे जो MORNING SHIFT में पूछे गए थे। तो आप इस क्वेश्चन को देख के बता सकते हो कि पेपर का लेवल कैसा रहा होगा। और मुझे लगभग इतने ही क्वेश्चन याद है। अगर आपको भी क्वेश्चन याद है आज के एग्ज़ाम से रिलेटेड तो प्लीज़ मेरे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपके हिसाब से पेपर का लेवल कैसा था, और जो मैंने क्वेश्चन जितना भी बताया क्या वो क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड थे। और आपको भी अगर बहुत सारे क्वेश्चन याद हैं तो प्लीज़ मेरे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। ठीक है, thank you so much to all of you. अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और साथ में जो बेल वाला आइकन है वो भी दबाएं, आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। ठीक है, थैंक यू सो मच।